क्वेश्चन नंबर सेवन है, find the roots of the equation x square plus seven x plus ten. इस इक्वेशन का हमें रूट्स फाइंड करना है, तो इसके लिए बहुत सारे मेथड है। इससे प्रीवियस वाले वीडियो में मैंने डिस्क्रिमिनेंट के बारे में बताया था, तो आप उसके थ्रू भी रूट्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड का यूज़ करूँगा। मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड यानी x square plus seven x plus ten equals to zero हमारे पास। इसका कॉफिशिएंट कितना है, वन इंटू लास्ट का कितना है, टेन, है ना। फर्स्ट का मल्टीप्लाई लास्ट से और मिडिल को स्प्लिट करते हैं, तो टेन वन ज़ा टेन, और टेन को हम लोग इस पार्ट में ब्रेक करेंगे कि प्लस माइनस करने के बाद हमारे पास सेवन आए, तो फाइव टू ज़ा टेन हम लोग जानते हैं। बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। और फाइव प्लस टू सेवन भी होता है, फाइव टू ज़ा टेन भी होता है, फाइव टू सेवन भी होता है। तो चलिए हमारे पास मिल गया, that is x square plus five x plus two x, two x plus five x लिखें या कुछ भी लिखें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है यार, equals to zero. X common, that is x plus five plus two इसके पास भी, टू इसके पास भी, टू कॉमन, एक्स इसके पास है, एक्स इसके पास नहीं है इसलिए मैं कॉमन नहीं लिया हूँ, x plus five equals to zero. ये हमेशा इक्वल आता है और आ भी गया तो इन लोग दोनों को कॉमन निकालेंगे, that is x plus five into यहाँ बचा एक्स, यहाँ पे बचा plus two equals to zero. यहाँ पे रूट्स निकालने के हमारे पास वही दो फार्मूलेज हैं, that is x plus five equals to zero और एक निकालेंगे x plus two equals to zero. तो यहाँ पर आएगा एक्स इक्वल्स टू प्लस में, इधर गया तो माइनस में, और एक्स इधर प्लस में, इधर गया तो माइनस में, और एक रूट्स यहाँ है और एक रूट्स यहाँ है। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है।